हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM HUB में एक बहुत ही शानदार पॉजिटिव न्यूज के साथ। जी हां दोस्तों, छत्तीसगढ़ सरकार ने 50% आरक्षण नियम का आदेश जारी कर दिया है और एक बहुत बड़ी राहत अभ्यर्थियों को दी है। क्या है पूरा मामला, बिना किसी देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाएं सब्सक्राइब करें। साथ में मुख्यमंत्री जी ने यह भी कहा है कि मंत्रिमंडल में जो अभी 17 अक्टूबर को बैठक होने वाली है उस पर भी विचार विमर्श किया जाएगा अंठावन परसेंट आरक्षण के संबंध में। पूरा मामला देखेंगे तो जल्दी से चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़, पॉजिटिव न्यूज़ यही है कि बहुत इंतजार के बाद छत्तीसगढ़ सरकार ने 50% आरक्षण को लागू कर दिया। मतलब हाई कोर्ट ने जो निर्णय दिया था कि भाई छत्तीसगढ़ में वर्तमान में 50% आरक्षण नियम लागू होना चाहिए, उसका आदेश छत्तीसगढ़ सरकार ने जारी कर दिया और इसके लिए नियम कायदा सारा चीज बना दिया गया। अच्छी बात यह है कि ये जो नियम कायदा बनाया गया उसका जो इफेक्ट आगे होने वाला है वो हमारी भर्तियों पर होने वाला है। फिलहाल CGPSC हो या VYAPAM हो, उस पर क्या जो आने वाले समय पे उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा वो हम बाद में चर्चा करेंगे। परंतु आपको ये बताना चाहूँगा, जिस कंडीशन पे ये नियम आया, जिस तरीके से ये नियम आया, वो था मेडिकल छात्रों को जो आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा उनके काउंसलिंग के लिए, क्योंकि इसी के काउंसलिंग के लिए हाई कोर्ट में केस लगा था और इसी के मद्देनज़र जो है सारी चीज़ें आती हुई देखने को मिली। एक दूसरा केस कल एक और भी देखने को मिला, 50% आरक्षण को लेके हाई कोर्ट ने ही निर्णय दिया। फिलहाल ये जो 50% आरक्षण रोस्टर लागू किया है सरकार ने, वो मेडिकल वालों के लिए है। इसी प्रकार का नियम जो है छत्तीसगढ़ सरकार वर्तमान में जो भर्तियां होने वाली है और जो हो रही है उसके लिए भी ऐसी प्रकार का नियम आने वाले समय में लागू होगा। फिलहाल ये कितने जल्दी लागू होगा ये छत्तीसगढ़ सरकार को सोचना पड़ेगा। बहुत सारी चीज़ें चल रही है। आपको बताना चाहूँगा, एक मामला और आया था सहायक प्राध्यापक का, जहां पे वो जो सामान्य वर्ग के कैंडिडेट है वो चौथे नंबर पे थे और वो उन्होंने इसी प्रकार का हाई कोर्ट गए कि भाई हम जो है जो इतने पद थे और ये पद जो है बढ़ेंगे अगर 50 प्रतिशत आरक्षण के आधार पर भर्ती होगी, तो इस वजह से हाई कोर्ट ने फिर निर्णय दिया कि भाई एक पद खाली रखा जाए। तो इस प्रकार से ये भी जो है वर्तमान परिदृश्य में लोग हाई कोर्ट जा रहे हैं जिनका वेटिंग लिस्ट में है, ताकि उनको एक आस है कि अभी बोलना चाहिए हाल ही में हाई कोर्ट ने 50 प्रतिशत आरक्षण लागू करने को कहा है और इसी के संबंध में सारी चीज़ें जो वेटिंग में है, जिनका नंबर एक दो सामान्य वर्ग के लोग, वो जाहिर सी बात है हाई कोर्ट जा रहे हैं अपने हक के लिए। फिलहाल यहाँ पे छत्तीसगढ़ सरकार भर्तियों के संबंध में कितना जल्दी रोस्टर प्रणाली लागू करती है, ये देखने वाली बात है। हालांकि बहुत ही त्वरित गति से ये काम हो रहा है, क्योंकि देखिएगा यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा 32 प्रतिशत एसटी आरक्षण को लेके बहुत सारे जो बोलना चाहिए समाज संगठन है वो मुख्यमंत्री जी के पास गए थे। इस संबंध में मुख्यमंत्री जी ने ये कहा कि हम जो है, जैसा कि मैंने आपको बार-बार वीडियो दिखाया ही है कि वो जनसंख्या के अनुपात में देना चाहते हैं। इसी के संबंध में उन्होंने ये कहा कि फिलहाल जो एसटी को घाटा हो रहा है 32 परसेंट से सीधा 20 परसेंट आ गया है उनका आरक्षण, तो इस संबंध में वो फिलहाल वर्तमान में क्या करेंगे, मंत्रिमंडल अभी बैठक होने वाली है। मैंने जैसे बताया है कि कैबिनेट की बैठक 17 अक्टूबर को होने वाली है, वहां पे इस बात का निर्णय लिया जाएगा कि यहाँ पे निर्णय इस बात का लिया जाएगा कि जो बिल है, जैसा कि आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, ये माम-, ये मामला वर्तमान में कर्नाटक में है, जहां पे कैबिनेट से मंजूरी मिल चुकी है और केंद्र को भेजेंगे। कर्नाटक में एसटी एससी आरक्षण बढ़ाने को मंजूरी मिली और कुल छप्पन परसेंट पहुंचा। यहां पे बताया गया है कि कर्नाटक मंत्रिमंडल में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण बढ़ाने की मंजूरी दे दी है। एस एससी आरक्षण 15 से बढ़ाकर 17 परसेंट और एसटी तीन को तीन की जगह सात परसेंट कर दिया है। अब वहां राज्य की जनसंख्या के अनुपात में उनको मिला होगा। राज्य सरकार आरक्षण को संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल करने का प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजेगी। इसके साथ ही कुल आरक्षण पर छप्पन परसेंट हो गया, जो सुप्रीम कोर्ट द्वारा तय 50 परसेंट सीमा से ज़्यादा होगा। मगर कर्नाटक ने तमिलनाडु का हवाला देकर इस पर बढ़ने का प्रस्ताव बनाया। तमिलनाडु में आरक्षण 69 परसेंट है। कैबिनेट बैठक के बाद जो बताया गया ये सारी चीज़ें हुई। तो क्योंकि कर्नाटक विधानसभा में जो भी चीज़ें हैं, फिलहाल ये आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि सेम चीज़ छत्तीसगढ़ सरकार भी कर सकती है, इसमें कोई निसंदेह नहीं है। जिस प्रकार से कर्नाटक सरकार तमिलनाडु सरकार जो राज्य का वो हवाला दिया, उसी प्रकार से छत्तीसगढ़ सरकार कर्नाटक और तमिलनाडु का जो है हवाला देते हुए ये सारी चीज़ें कर सकती है। तो यहाँ पे वो कर सकती है, मतलब वो आने वाले समय में हो सकता है, परंतु वर्तमान में हाल ही की स्थिति में अभी 50 प्रतिशत आरक्षण को जो है वो लागू है। इसी वजह से अभी जो है 50 प्रतिशत आरक्षण के आधार पर छत्तीसगढ़ सरकार को जल्द जल्द से जल्द जो है वो जिस प्रकार से उन्होंने मेडिकल के छात्रों के भविष्य को ध्यान में रखते हुए सीधा सीधा नियम निकाल लिया 50 प्रतिशत रोस्टर के अनुसार, उसी प्रकार से यहाँ पे भी भर्तियाँ न रुके और बेरोजगारों और यही बेरोजगार अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा उनको मांग है कि उनके लिए वैकेंसियाँ आए। इस प्रकार से छत्तीसगढ़ सरकार को सोचना चाहिए कि जल्द से जल्द एक भर्तियों से संबंध, भर्तियों के संबंध में एक क्लियर गाइडलाइन जारी करे, क्योंकि बाकी राज्यों में यही चीज़ें तीन चार साल से फंसी हुई है। तो ये ऐसे, ऐसा छत्तीसगढ़ में ना हो, छत्तीसगढ़ के बेरोजगारों के साथ ऐसा ना हो, क्योंकि याद रखिएगा VYAPAM हो या पीएससी हो, मात्र आठ महीने हैं और आठ महीने में कितनी सारी चीज़ें करेंगे, ये छत्तीसगढ़ सरकार को भी सोचना चाहिए कि आठ महीने ही हैं, उसके बाद आचार संहिता और फिर सारी चीज़ें रुक जाएंगी। उससे अच्छा है कि जल्द जल्द से जल्द जो है सारी प्रक्रियाओं को किया जाए, क्योंकि आने वाली में बहुत सारी भर्तियाँ हैं। जिस प्रकार से छत्तीसगढ़ सरकार भी चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है बेरोजगारों को मौका मिला, मिला दिया जाए, रोजगार के अवसर जो है वो सृजित किए जाए। तो यही पूरा आप सभी को न्यूज़ देना था कि किस प्रकार से सारी प्रक्रियाएं चल रही है और आप लोग इस पर क्या सोचते हैं नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आशा करता हूं कि आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे और पॉजिटिव रहे।